Hello students and welcome back to our YouTube channel. आज के क्लास में हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं अपना टॉपिक सेम टू का cost accounting. हम लोग अभी तक यूनिट नंबर टू जो है वो अपलोड करते जा रहे हैं और बस कुछ ही, कुछ ही टॉपिक्स बचे हुए हैं यूनिट नंबर टू के। उसके अलावा अपना यूनिट वन, यूनिट थ्री, यूनिट फोर के वीडियोस भी कंटिन्यूसली रिकॉर्ड हो रहे हैं, वो धीरे धीरे करके तुम्हारे प्लेलिस्ट में अपलोड होता जाएगा। ठीक है, चैनल के प्लेलिस्ट में जाके तुम जो भी पुराना वीडियोस अपलोड हुआ है उसको देख सकते हो। प्लेलिस्ट में जाओगे तो अदर सैम्स के प्लस ये सैम के अदर सब्जेक्ट्स भी तुमको वहाँ देखने को मिल जाएंगे। हर एक यूनिट हम लोग कम्प्लीटली अपलोड कर रहे हैं। हमारा ये, हम ये चाहते हैं, हमारा ये मुहिम है कि फ्री में b.com का जो क्लासेस है वो तुम लोगों को प्रोवाइड किया जाए, तुमको कहीं पर भी कोई भी ट्यूशन नहीं लेना पड़े for the purpose of B.Com classes. ठीक है, तो इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो ज़रूर से लाइक करना, हमको बढ़ावा देने के लिए कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लग रहा है, शेयर करना दोस्तों के साथ, क्योंकि जितने मैक्सिमम लोग जुड़ेंगे हम उतना बेटर तुम लोगों को सर्विसेज दे पाएंगे। प्लस आगे हम और कौन से टॉपिक में वीडियो बनाएं इसमें के बारे में भी तुम कमेंट कर सकते हो, जिससे हम लोग देखेंगे कि तुमको कौन से टॉपिक्स का वीडियोस में ज़्यादा ज़रूरत है पहले, तो हम पहले उसको अपलोड करने का कोशिश ज़रूर करेंगे। चैनल के डिस्क्रिप्शन में हमारा सारा डिटेल्स दिया हुआ है, प्लस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तुम जाओगे तो वहाँ पे भी तुमको हमारे इंस्टाग्राम आईडीज़, टेलीग्राम आईडीज़ ये सब तुमको मिलेंगे, तुम उसको फॉलो कर सकते हो, जिससे तुमको टाइमली अपडेट्स मिलता रहेगा related to our video uploading, exam time questions मिलेंगे, डाउट क्लासेस होंगे वहाँ पर। ठीक है, और तुमको जो भी प्रॉब्लम है तुम वहाँ पे पोस्ट कर सकते हो। ठीक है, इसी के साथ हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। पिछले वीडियो जो नहीं देखे हैं बच्चे लोग, पहला पिछला वीडियोस देख लेना प्लेलिस्ट में जाके, तो तुमको ये समझ में आएगा, बिकॉज ये कंटिन्यूइंग टॉपिक चल रहा है जो हमारे प्रीवियस वीडियो से थोड़ा सा लिंक है। ठीक है, करना हेडिंग करना पॉइंट नंबर सी। हम लोग प्रीवियस वीडियोस में पढ़ रहे थे कि मटेरियल को कैसे हम लोग वैल्यू करते हैं। उसका तीन तरीका था, FIFO method, LIFO method and average method. याद है ना बेटा? हाँ सर याद है सर, हम भूलते थोड़ी हैं सर। हाँ बेटा तुम थोड़ी भूलते हो, मैं भूल जाता हूँ, है ना। पहला था फीफो, दूसरा था लीफो, ये दोनों हो चुका है ऑलरेडी। ठीक है, आज के क्लास में हम तीसरा मेथड पढ़ने वाले हैं। The name of the method is average method. ठीक है, करो हेडिंग करो average price method.
सर ये एवरेज प्राइस क्या होता है सर? बेटा थावस रखो, थावस मतलब समझते हो? थावस का मतलब होता है धैर्य, धैर्य रखो, है ना। देखो तो average price method, average price method के अंदर दो प्रकार का एवरेज प्राइस होता है, हम एक एक करके पढ़ेंगे। हेडिंग करना उसके अंदर point one, simple average price method, simple average price method, ठीक है। अब simple average price method क्या होता है देखना। जैसे हम लोग एक तारीख को सामान खरीदे hundred units at a price of ten rupees, ठीक है, दस रुपये पर यूनिट में हम लोग खरीदे, टेन रुपीज़ पर यूनिट, ठीक है। उसके बाद तो डार्क लिखो सर, नहीं दिख रहा है सर, ठीक है बेटा डार्क लिखता हूँ, उसमें क्या है। फिर हम पाँच तारीख को सामान खरीदे two hundred units at a price of twelve rupees per unit, ठीक है। फिर हम दस तारीख को सामान खरीदे चार सौ units at a price of eight rupees पर, ठीक है। अब हम जो मटेरियल्स इश्यू होगा और जो हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक रह जाएगा उसको हम कौन से प्राइस पे वैल्यू करेंगे, दस रुपये, बारह रुपये या फिर आठ रुपये, हम ये पढ़ने वाले, ठीक है। तो अभी तक हम क्या कर रहे थे, या तो पहले लगाते थे फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, मतलब जो पहले आया है वो पहले इशू हुआ होगा, ठीक है। और दूसरा मेथड था लास्ट इन फर्स्ट आउट, मतलब जो बाद में आया है वो पहले इशू किया जाएगा, ठीक है। अभी जो मेथड है वो है average price method. Average price में दो है, Simple Avg ये पहला, और दूसरा है वेटेड एवरेज, थोड़ी देर में पढ़ेंगे उसको भी। तो Simple Avg में अब क्या करता है, सबसे पहली बात क्वांटिटी कितना खरीदा गया है उसको इग्नोर करता है। कितना क्वांटिटी खरीदा गया उससे कोई मतलब नहीं है, सौ, दो सौ, चार सौ, पाँच सौ, कितना यूनिट खरीदा गया इससे मतलब नहीं है। हम निकालते हैं एवरेज प्राइस। अब ये एवरेज प्राइस कैसे निकलेगा, एक बार खरीदे दस में, फिर खरीदे बारह में, फिर खरीदे आठ में, डिवाइडेड बाय थ्री। एवरेज ऐसे निकलता है ना, टेन, ट्वेल्व और एट का एवरेज कैसे निकालोगे, ten plus twelve plus eight by three, तो ये हो गया टेन रुपीज।
पर यूनिट, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि हम जो मटेरियल्स है उसको कितना रुपए में वैल्यू करेंगे, टेन रुपीज पर यूनिट में वैल्यू करेंगे, ठीक है। ये मेथड क्या करता है, डिस्टिंग्विश नहीं करता कि कौन सा डेट में कितना मटेरियल लिया गया है, खाली ये मेथड ये देखता है कि कितने कितने प्राइस पे लिया गया है, कितने कितने प्राइस पे खरीदा गया है और उसका एवरेज प्राइस क्या है, ठीक है। तो एवरेज कैसे निकालते हैं हम लोग, सारे प्राइसेस को प्लस करेंगे डिवाइडेड बाय जितना डेटा होगा, मतलब तीन बार खरीदे, एक, पाँच और दस, तो डिवाइडेड बाय थ्री करेंगे तो आ जाएगा तुम्हारा टेन रुपीज पर यूनिट, ठीक है। सर ये मेथड कब यूज होता है सर? बेटा देखना ये मेथड कब यूज होता है। फीफो में क्या हो रहा था, हम बता पा रहे हैं कि जब हम मटेरियल सेल कर रहे हैं, इश्यू कर रहे हैं, तो हम ये बता पा रहे हैं कि ये मटेरियल कहाँ से है, जो सबसे पहले खरीदा गया था वो वाला मटेरियल है, ठीक है। लीफो में हम क्या कर पाते हैं, लीफो में हम बता पाते हैं कि जो बाद में खरीदा गया है वो वाला मटेरियल हम बेच रहे हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है बेटा, जैसे एग्जांपल देता हूँ तुमको, ये एक कंटेनर है, ठीक है, मैं सबसे पहले खरीदा सौ लीटर पेट्रोल, पेट्रोल खरीदा सौ लीटर, फिर खरीदा दो सौ लीटर, फिर खरीदा तीन सौ लीटर, सबको एक टैंक में रख दिया, ठीक है। अब मैं इसमें से पचास लीटर निकाल लिया, ठीक है, पहले टैंक में सौ लीटर रखा, फिर दो सौ लीटर रखा, फिर तीन सौ लीटर रखा, सब मिक्स हो गया आपस में, ऐसे थोड़ी रहेगा पहला सौ फिर दो सौ फिर तीन सौ, ऐसा थोड़ी होगा। पेट्रोल है ना बेटा, मिक्स हो जाएगा आपस में। तो छह सौ लीटर पेट्रोल है, उसमें से पचास लीटर निकाल लिया। क्या ये पॉसिबल है बता पाना कि मैं कौन सा निकाला हूं, पहला सौ में से निकाला हूं या दो सौ में से निकाला हूं या तीन सौ में से निकाला हूं? क्या कोई ये बता पाएगा कि ये पचास लीटर मैं कहां से निकाला हूं? सर ये तो इम्पॉसिबल है बताना सर। सर ऐसे करें क्या सर, अगर ऊपर ऊपर से निकाले हो तो पहला तीन सौ में से, और एकदम नीचे से ऐसे मार के निकाले हो तो नीचे का सौ में से है। ऐसे होता है बेटा कभी? नालायक, ऐसा नहीं हो सकता। तो हम ये बता नहीं सकते कि पचास लीटर कहाँ से है, पहला सौ से कि दो सौ से या तीन सौ से। तो यहाँ पे क्या ना बेटा, फीफो या लीफो लग नहीं सकता, क्योंकि फीफो या लीफो के लिए क्या जानना जरूरी है, जो मटेरियल हम इशू कर रहे हैं 50, कौन से में से है, पहले में से है, बाद में से है, ये बताना जरूरी है। लेकिन ये बात तो पता नहीं लग सकता, इसीलिए हम यूज करते हैं average price method. अब एवरेज प्राइस क्या होता है, तीनों का प्राइस जो भी है सबका प्लस करके बाय थ्री करके एवरेज निकाल लेंगे और उस एवरेज प्राइस पे हम लोग मटेरियल को इशू करेंगे और एवरेज प्राइस पे मटेरियल को वैल्यू करेंगे। ठीक है, आई होप ये क्लियर है तुमको, है ना। चलो, हाँ सर ये तो क्या है सर, बहुत आसान बात है सर। सर इसमें सिर्फ इतना सा बात है कि हम लोग मटेरियल को वैल्यू करते हैं एट द average price. जो भी एवरेज प्राइस होगा उस एवरेज प्राइस पे हम लोग मटेरियल्स को वैल्यू कर देते हैं। वेरी गुड, चलो लिखो। Under this method materials issued are valued at average price which is calculated by dividing the total rates by total number of lots. Sir ये क्या बोल दिए सर, कुछ नहीं समझ में आया सर। बेटा फॉर्मूला लिखो, तुमको तो हर चीज में फॉर्मूला चाहिए, है ना। Total rate of different lots, lots मतलब समझते हो, अलग अलग जो अलग अलग बार जो खरीदा गया वो सब एक एक लॉट है, ठीक है। 100, 200, 300, ये सब एक एक लॉट है, डिवाइडेड बाय जितनी बार खरीदा गया, नंबर ऑफ, ठीक है। तो ये मेथड में क्या होता है बेटा, कितना क्वांटिटी खरीदा गया है वो बात एकदम इग्नोर हो जाता है। ये भी लिख लो, लिखोगे तो यहाँ पे Quantity purchased is ignored. कितना क्वांटिटी खरीदा गया है ये बात इसमें इग्नोर होता है, ये बात हम लोग बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं, ठीक है। क्लियर है? Simple average. सर एग्जाम्पल लिखाओ ना सर, लिखो बेटा एग्जाम्पल क्या है। एग्जाम्पल परचेज, एक तारीख को खरीदे 100 litres at 50 rupees per litre. एक तारीख को हम क्या खरीदे, 100 लीटर खरीदे एट 50 रुपीज पर लीटर। एक तारीख को खरीदे हम 300 लीटर एट 60 रुपीज पर लीटर। 10 तारीख को खरीदे 500 लीटर एट 80 पर लीटर। सर 80 में तो पॉइंट में आ जाएगा सर, पॉइंट में आ जाएगा बेटा, ठीक है कोई बात नहीं, 110 कर दो, 110 पर लीटर। Calculate Simple Avg, हमको बताना है Simple Average Price जिस पे ये गुड्स वैल्यू होगा, ठीक है। सर ये तो बहुत आसान है सर, सर ये हम खुद करें क्या सर? बेटा तुम रहने दो, मैं बता रहा हूँ। नहीं सर हम करेंगे, सर हम करेंगे, चलो ठीक है करो, कोई बात नहीं। वीडियो पॉज कर दो, सॉल्व करो, फिर वीडियो प्ले करो और देखो कि तुम सही करे या नहीं, ठीक है। तो वीडियो पॉज कर देना यहाँ पे। तो आओ बच्चों मिलते हैं ब्रेक के बाद। क्या तुम्हारा आंसर सही आया है? सर हम तो ब्रेक ही नहीं लिए सर। नालायक, ब्रेक लेना है, खुद से करना है ये। चलो ब्रेक लो और ब्रेक के बाद आओ वापस। 50 plus 60 plus 110 divided by 3। तो सर आ गया Simple Average Price 70 rupees पर लीटर, ठीक है सर बिल्कुल सही निकाले थे हम। चलो मेरे को पूरा भरोसा है कि तुम सही कैलकुलेट किए होगे, ठीक है। तो Simple Average Price Method बहुत आसान है। क्या करते हैं हम लोग, कितना क्वांटिटी खरीदा गया है उसको तो इग्नोर करते हैं पहली बात, ठीक है। जितना प्राइस पे खरीदा गया है।
वो सबको प्लस करके डिवाइडेड बाय जितनी बार खरीदा गया है थ्री, तो fifty plus sixty plus one hundred ten divided by three, ठीक है। तो अभी सेवेंटी रुपीज़ को हम क्या करेंगे, जितना भी मटेरियल इशू हुआ होगा, अभी दस तारीख के बाद जितना मटेरियल इशू होगा सब वैल्यू होगा सेवेंटी पे, और क्लोजिंग स्टॉक वैल्यू होगा भी सेवेंटी रुपीज़ पे, ठीक है। हाँ सर समझ में आ गया सर, वेरी गुड। चलो तो नेक्स्ट मेथड हम लोग पढ़ेंगे एवरेजिंग का। एवरेज में दो है, एक है Simple Avg. और दूसरा है वेटेड एवरेज, ठीक है। लिखना point number two, weighted average price method, ठीक है। सेकेंड मेथड है वेटेड average price method. इसमें क्या होता है, वही एवरेज ही करते हैं इसमें भी, लेकिन इसमें कितना क्वांटिटी खरीदा गया है उसको भी ध्यान रखते हैं। पुराना मेथड में क्या हो रहा था, कितना क्वांटिटी खरीदा है उसको इग्नोर कर दे रहा था, वो हमारे काम का नहीं था। लेकिन इसमें क्या होगा, कितना क्वांटिटी खरीदा गया है वो भी हमारे काम का होगा, ठीक है। तो एग्जाम्पल करेंगे, एग्जाम्पल से समझ में आएगा, चिंता मत करो, ठीक है। लिखना हेडिंग है weighted average price method. Total जितना रुपया खर्चा हुआ डिवाइडेड बाय टोटल क्वांटिटी जितना हम खरीदे, ठीक है। Under this method the total the cost of purchase, the total cost कर दो, the total cost of purchase is divided by total quantity purchase to calculate average price. In this method, due importance is also given to the quantity purchased. कितना क्वांटिटी सामान हम खरीदे हैं उसको भी हम इंपॉर्टेंस देते हैं, ठीक है। फॉर्मूला तो एवरेजिंग का दो तरीका हो गया, एक हो गया Simple Avg और दूसरा हो गया वेटेड एवरेज, ठीक है। टोटल जितना रुपए खर्चा हुआ, total cost of purchase divided by total जितना क्वांटिटी हम लोग खरीदे। Total cost of purchase divided by total quantity purchased, ठीक है। सर एग्जाम्पल लिखाओ। बेटा एग्जाम्पल बिना नहीं हो पाता है क्या? नहीं सर एग्जाम्पल तो लिखाओगे ना सर, एग्जाम्पल बिना कैसे समझ में आएगा सर? चलो बेटा मान लिया तुम्हारी बात, लिखो एग्जाम्पल। देखना, परचेज पहला एक अप्रैल hundred litres at seventy rupees per litre, ठीक है। नेक्स्ट दस तारीख दो सौ litre at fifty rupees per litre. पहले हम सौ लीटर खरीदे सत्तर रुपये में, ठीक है, फिर दो सौ लीटर खरीदे पचास रुपये में, ठीक है। तीन सौ लीटर एट कितना करूँ बताओ, साठ कर दो, सिक्सटी रुपीज़ पर, ठीक है सर। और लो सर, ठीक है बेटा और ले लेते हैं, उसमें क्या, चार सौ litre at ninety rupees per litre, ठीक है। तो अगर हमको Simple Avg करना होता, अभी Simple Avg नहीं करना, वेटेड एवरेज करना, ठीक है। सिंपल करना होता तो seventy plus fifty plus sixty plus ninety divided by four, है ना। तो Simple Avg बाई चांस अगर करना रहता तो बता देता हूँ कैसे होता, seventy plus fifty plus sixty plus ninety divided by four, कितना होगा, डेढ़ सौ, दो सौ, दो सौ सत्तर बाय फोर कर लोगे ये, ठीक है सर। कितना होगा बताओ ना सर, सब मैं ही बताऊँ ना, लायक तुम कुछ नहीं करोगे क्या? कितना होगा, छः सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है। तो सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव होगा कॉस्ट पर यूनिट। ये कौन सा मेथड से होगा? Under simple average price method, ठीक है। लेकिन हमको Simple Avg नहीं करना है, हमको करना है वेटेड एवरेज। लिखो वेटेड एवरेज इक्वल्स टू।
Total cost divided by total quantity, ठीक है। सबसे पहला टोटल कॉस्ट, पहले हम खरीदे 100 लीटर, कितने रुपए में? 70 रुपए में। कितना रुपए लग गया? 100 इंटू सत्तर, सेवन थाउजेंड प्लस दो सौ इंटू पचास, दस हज़ार प्लस तीन सौ इंटू साठ, अठारह हज़ार प्लस चार सौ इंटू नौ, thirty six thousand divided by, ठीक है, ये हो गया टोटल कॉस्ट, कितना रुपए टोटल खर्चा हुआ, ठीक है, डिवाइडेड बाय कितना क्वांटिटी खरीदे, 400, 300, 200, 100, हजार। तो टोटल कॉस्ट हुआ सात प्लस दस सत्रह, सत्रह प्लस अठारह, सत्रह प्लस अठारह, क्या कॉम्बिनेशन है, पैंतीस, पैंतीस प्लस छत्तीस, वाह भाई वाह, क्या भयंकर कैलकुलेशन हो रहा है, है ना, क्या रिदम बन रहा है एकदम। तो सात प्लस दस सत्रह, सत्रह प्लस अठारह पैंतीस, पैंतीस प्लस छत्तीस सेवेंटी वन, सर सात लाख दस हज़ार हो गया, ठीक है, कर दिया ठीक, seventy one, seventy one divided by हज़ार, that is seventy one rupees per unit, ठीक है। तो दोनों में देखो अलग अलग आता है एवरेज। पहली बात तो अगर हम Simple Avg करेंगे तो आएगा 67.5, ठीक है, और अगर हम वेटेड एवरेज करेंगे तो आंसर आएगा 71। अब क्वेश्चन तो ध्यान से पढ़ना, कौन सा एवरेज करने बोला है, जो एवरेज करने बोला है हम वही एवरेज करेंगे, ठीक है। ये हो गया हमारा third method of inventory valuation. तीन मेथड होता है टोटल, एक हो गया तुम्हारा first in first out, last in first out. ये दोनों हमारे प्रीवियस वीडियोस में हैं, तुम चैनल के प्लेलिस्ट में जाओगे तो पुराना वीडियोस में मिल जाएगा, ठीक है। और आज के क्लास में हम पढ़े एवरेज। एवरेज दो प्रकार से होता है, एक होता है Simple Avg और दूसरा होता है weighted average. Clear? I hope video पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसा लगा। बाकी अभी तक फॉलो करने के लिए धन्यवाद। आई होप कि आगे भी इसी तरह सपोर्ट करते रहोगे। Thank you and bye bye.